आज का हमारा टॉपिक है हिमनद एवं उस्से निर्मित इस्थला कृतियां ग्लेशियर्स हिमनद या ग्लेशियर्स हिमनद क्या होते हैं सामान्य तया हिम का जो संचित भंडार है ये जब गुरुत्वा करशन के कारण ढाल का अनुसरन करते वे ये संचित राशियां कुछ आगे की और सरकने लगती है तो इसे हम सामान्य रूप से हिमनद कहते हैं हिमनद भी अपर्दन के कारक के रूप में गिने जाते हैं सामान्य रूप से हिमनद के जो मुख्य कारिक शेत्र है या तो ये उच्च अक्षान्सों में धुरूओं के पास में अथवा उच्च परवतिय भागों में इनका कारिय देखने को मिलता है जहां वर्ष के अधिकांश समय में बर्फ जमी होती है और वहीं से ये हिम राशियां गुरुत्वा कर्शन से प्रभावित हो करके अपने ढाल के अनुसरन करती हुई कुछ आगे की ओर बढ़ने लगती है हिमनद जैसा भी बताय की अपरदन का प्रमुक कारक है इसमें भी अपरदन परिवहन और निक्षेपन की क्रिया संपन होती है हिमनद में भी सामाने रुप से अपघर्षन, सन्निघर्षन और उत्पाटन या उखाडने की जो प्रक्रिया है यह यहाँ पर सक्रिय होती है और इन ही क्रियाओं के साथ हिमनद सामाने रुप से कुछ आकृतियों का निर्माण करता है बच्चों जैसे आप जानते हैं कि जैसे नदी ने विभिन प्रकार के आकरितियां बनाई है इसका हमने पूरों में अध्यन किया है वैसे ही वायू जो है यह मरुस्थल में अपना कारिय करता और इससे भी कई प्रकार के आकरितियां बनती है भूमी गजल भी इसी प्रकार से विभिन आकरीतियों का निर्मान करता है ऐसे ही हिमनद भी एक सक्रिय कारक है और यह भी जब अपने स्थान से सरकता है तो यह भी कई प्रकार की आकरीतियों का निर्मान करता है इसकी सबसे महतोपूर्ण जो आकृतियां है ये अपरदनात्मक आकृतियां हैं और निक्षेब जनित आकृतियां भी कुछ जो हिम के पिघलने की स्थिती में होती है वहाँ पर निक्षेब जनित आकृतियों का निर्मान होता है आईए हम सबसे पहले देखेंगे हिमनद अपरदन का कौन सा कार्य कर रहा है और किस प्रकार से यह आकरितियों का निर्मान करता है तो सबसे पहली जो आकरिती है इसे हम कहते हैं हिम गवर या सर्क सर्क शब्द जो है यह उचे पहाड़ी पर जहांपर परवतों की चोटियां होती है तो इन चोटियों के सहरे जब हिम जम जाता है तो हिम जमने के साथ इन चोटियों के सहरे वह नीचे की और क्रमशह सरकने लगता है जब यह हीम नीचे की और सरकता है तो अपने नीचले हिस्से में जो सतह होती है वहाँ पर रगड़ते हुए नीचे की और आता है जिससे अपघर्शन होता है इसके साथ ही उसकी जो दोनों दिवारें होती है सरक की ये दोनों दिवारें चिकनी और खड़ी होती है और इसके साथ हिम तेजी से नीचे की और सरकने लगता है जहां पर परवत में कुछ समतल जगह आने लगती वहां पर हिम आकर के रुखता है और फिर आगे की और बढ़ता है तो इस प्रकार से सरक का जो आकार होता है यह जैसे कि एक आराम कुर्सी होती है न उसी प्रकार से सरक का आकार विक्सित हो जाता है और इस प्रकार से खड़े ढाल वाले और बीच से चावरस जो ख्षेतर होता है जिसका नीचे में सामाने रुप से एक गढ़न उमा आकरिती हो जाती और फिर हिम आगे की और बढ़ता है तो ये आराम कुरसी वाली जो आकरिती होती है ये सर्क कहलाती है दूर से देखने पर हम पहडों को जब दूर से देखते हैं तो ये बिलकुल आराम कुरसी जैसे दिखाई देती है इस प्रकार की जो आकरिती है ये फ्रांस के खेत्र में जो पिरेनीज परवत है उसमें गेव परणी के सर्क के नाम से इसका नाम सर्क पड़ा है। लेकिं अलग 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 शेत्र में इस सर्क को अलग अलग नामों से जानते हैं जैसे कोरी, कैटन, स्वीज, बोटून और कैसल। ये प्रत्यक्षेत्र की इस्थानी भाषा या उसक्षेत्र की इस्थानी नामावली के आधार पर ये सर्क के अलग अलग नाम कर दिए गये हैं सर्क का जो निचला क्षेत्र होता है जहां पर गढ़े नुमा आकरिती बन जाती क्योंकि हिम यदि उपर से नीचे आता है तो नीचे में आने के बाद वह कुछ इतनी बड़े पिंड होता है वो उस पहाड के क्षेत्र में कुछ गढ़ा नुमा आकरिती कर देता है और फिर आ जानि बन जाने से इस आकरिति को हम टार्न के नाम से जानते हैं. टार्न क्या है एक प्रकार की झील है, जो अल्पकालीन झील है, जब ही इंपिघलता है तो इस झील का विकास होता है. अगली आकरिती है हॉर्न या इसको गिरी श्रिंग भी कहते हैं हॉर्न क्या होता है कि जैसे अभी मैंने सर्क बताया कि पहाड की उची चोटी से हिम पिंड नीचे के और सरकता है ऐसे ही जब हिम पिंड पहाड के चारों दिशाओं में अलग सरकों का निर्मान करता है तो इसके निर्मान के साथ उपर से चारों तरफ से जो पहाड की चोटी है वो कटने लगती है कटने के कारण जो होते हैं जब यहाँ पर ग्रिश्मकाल पड़ता है तो इसमें कुछ अपक्षय की प्रक्रिया भी होती है और अपक्षय के माध्यम से उस चोटी का जो मलबा है वो वहाँ पर जमा होता है और हिम्पिंड उस मलबे को लेकर के नीचे की और सरकने लगता है और इस प्रकार से पहाड के चारो तरफ ऐसे अथाह मलबे के साथ जब यह हिम्पिंड सरकता है तो चारो दिशाओं से उस परवत की जो आकरिती होती हो एक नुकिली हो जाती है और इस नुकिली आकरिती को हम हॉर्ण या श्रिंग गिरिश्रिंग इसे कहते हैं इस नाम से जानते हैं बच्चों आपको पता होगा कि बहुत सारे परवतों में हिम होते हैं जो इतने भी उंचे परवत है यहाँ पर प्राय ही माच्छादान होते हैं और यहाँ पर ग्लेशियर्स देखने को मिलते हैं तो आपने आल्प्स परवत का नाम सुना होगा आल्सपरवत की सबसे जो उँची चोटी है यह मैटन हार्ण की चोटी ऐसा विद्वानों का मत है कि यह जो है यह गिरिश्रिंग है यह हार्ण निर्मित यह चोटी है इसी प्रकार से हिमालय में जो सबसे उँची चोटी जिसको हम माउंट एवरेस्ट कहते हैं यह भी हार यहां पर भी हारन का उधारन देखने को मिलता है और इसी प्रकार से हिमालय में त्रिशूल परवत का नाम आपने सुना होगा यह त्रिशूल परवत भी हारन के उधारन को प्रस्तुत करता है तो हॉर्ण जो है ये उँचा एक टिले की ऊपर की चोटी है जो चारो तरफ से कट गई होती है और अकेली उँची चोटी दिखाई देती है जब परवत इस हॉर्ण के क्षेत्र से बर्फ पिघल जाती है और बर्फ के पिघलने के बाद केवल पत्थर की जो शिला है इसे हम देखते हैं तो दूर से जब इसे देखते हैं तो ये केवल शिला दिखाई देती है और ऐसी उँची खड़ी शिला दिखाई देती है तो इस इसे हम नुनातक के नाम से जानते हैं। ऐसे नुनातक, Greenland में और आइसलेंड में बहुत अधिक देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार जो हॉर्ण है नुनाटक कहलाता है लेकिन जब बर्फ पिखल गया रहता है तो उस आकरिती को नुनाटक कहते हैं इसके बाद कि जो अगली आकरिती है इसे हम कॉल कहते हैं कॉल क्या है जब सर्क एक पहड़ी इधर है दूसरी पहड़ी इधर है दो पहड़ियों की अलग-अलग चोटियां हमको दिखाई देती है और इन चोटियों में दोनों तरफ सर्क यदि विक्सित होते हैं सर्क में दोनों तरफ खड़ी चोटियां हैं और बीच में ढाल होता ह यह हिम आपस में एक दूसरे से यहां पर मिल जाते हैं तो एक पहाड के बीच में एक दर्रा नीचे में बन जाता है दो चोटियों के बीच का जो हिस्सा है यह दर्रा कहलाता है पास इसे कहते हैं और इसका निर्मान कभी-कभी यही हिमनद करते हैं और दो सर्क के बीच का जो नाम से जानते हैं आल्षपरवत में इस परकार के कॉल बहुत अधिक देखने को मिलते हैं हमाले में भी ऐसे कोल देखने को मिलते हैं और इस कॉल के बीच से चुकि ये दर्रा बन गया है पास हो गया है तो हमाले जब हीम्-पी घलता है तो यहां पर यातायात की क्रियाएं भी सक्री हो जाती है तो यह यातायात के लिए उत्तम मार्ग प्रदान करते हैं यह जो दर्रे होते हैं यह जो पास होते हैं यह यातायात के लिए उत्तम सुईधाएं प्रदान करते हैं फिर अगली जो आकृती है ये कहलाती है अरेत अरेत या तीक्ष न कटक बच्चों आपने परवतों को देखा होगा तो परवत कोई अकेला नहीं होता परवत एक श्रिंखला बद रूप में आपको देखने को मिलते हैं तो जब श्रिंखला का ताद पर ये कि आप जब दूर से देखते हैं तो आपको थोड़ी थोड़ी दूर पे परवतों की कई चोटियां दिखाई देती हैं ये सभी हिम ख्षेत्र में उचे वाले परवतों में इन सभी चोटियों में सर्क और हार्न या गिरिश्रिंग बनते हैं जब ये गिरिश्रिंग बन जाते हैं याने चारो तरफ से सर्क का विकास होता है तो ये जो गिरिश्रिंग होते हैं ये दूर से देखने पर जैसे हमको परवतों की एक लाइन से चोटियां दिखाई देती हैं वैसे ही ये गिरिश्रिंग का क्रमशा एक लाइन से दिखाई देते हैं तो इनका आकार कैसे होता है जैसे आप कंगी देखते हैं ना बड़े बड़े दातों वाली तो उसी प्रकार की कंगी के जैसे ये दूर से देखने प्राकृतिक रूप से देख रहे हैं हम इसको तो ऐसा लगता है कि बड़ी सी कंगी रखी हुई है तो ऐसी तीक्ष कटको वाली जो आकरिती होती है इससे हम अरेत या तीक्षन कटक के नाम से जानते हैं इस प्रकार के अरेत के उदाहरन हिमालाई के ख्षेत्र में आल्प्स के ख्षेत्र में एंडीज परवत के ख्षेत्र में और कौकेशस में भी इसके उदाहरन देखने को मिलते हैं इसके बाद जो अगली आकरिती है ये है यू आकार की घाटी बच्चों आपने इसके पहले वी आकार की घाटी नदी निर्मित करती है ये सुना था लेकिन हिमनत जो है वो यू आकार की घाटी का विकास करती है इसको हम यू आकार की घाटी क्यों कहते हैं अंग्रे जी का यू अक्षर कैसा होता है बच्चों देखिए इसके दोनों किनारे खड़े हैं और बीच का हिस्सा चौरस है इसी प्रकार से हिमनद चूंकि एक हिमराशी हिम पिंड प्रवाहित होता है और ये पूरा का पूरा जब पिंड प्रवाहित होता है तो अपने ये दोनों किनारों को खड़ा काट रहा है और इसका जो तल है ये काफी चावरस है और इस तल के सहरे हिम आगे की और बढ़ता है तो इस प्रकार की घाटी जो है इसे हम यू आकार की घाटी कहते हैं तो बच्चों सभी हिमनद यू आकार की घाटी ही बनाती है वाई ज्यानिकों का ऐसा मत है कि हिमनद स्वयम घाटी का निर्मान नहीं करती बलकि नदी की जो पूर्व घाटी है जो वियाकार की घाटी है जब यहां से हिम प्रवाहित होता है तो हिमनद ने उस घाटी को यू आकार में परिवर्थित कर लिया है चाए कुछ भी हो लेकिन हिम घाटी जो है वह ही यू आकार की होती है यू आकार की घाटी में जब हिम प्रवाहित होता है तो नीचे में बहुत सारा मलबा लेकर के ये चलता है जैसा अभी मैंने आपको बताये था कि यदि उक्षेत्रों में अपक्षय हुआ हो तो अपक्षित पदार्थ जो है उसको हिम नद अपने साथ जमीन से रगड़ते हुए आगे की और ले जाता है तो ये दलडल के रूप में कुछ कंकर, पत्थर, गोलाश्म ये सभी चीज़े यहां पर बजरी, बालू, मिट्टी, गोलाश्म ये देखने को मिलते हैं और इनको ले करके हिम आगे की और बढ़ता है लेकिन कुछ चीज़े वहां पर, जब हिम नद आगे की और बढ़ जाता है तो उसक्षेतर में कुछ आवसाध जम जाते हैं जो कि दलडल के समान हमें दिखाई देते हैं उसी प्रकार से हिम और भी आगे बढ़ता है जब वो चट्टानी क्षेत्र से प्रवाहित होता है तो इन दलदलों के क्षेत्र में कहीं कहीं पर हिम पड़ा भी रहता है और ये चट्टानी क्षेत्र में कहीं पर गढ़े नुमाकरिती बन जाती है तो इन गढ़ों में हिम जम रह जाता है जबकि बाकी का हिम आगे के और बढ़ जाता है जब इन गड़ों से हिम जब पिघलता है तो इस गड़े का हिम भी पिघल जाता है और पिघल करके इन गड़ों में पानी भरा रह जाता है जिसे हिमज जील के नाम से जाना जाता है ये जो हिमज जील है इनका अधिकांश स्वरूप उत्तर अमेरिका में जो छोटी-छोटी जीले हैं ये इसी हिमज जील के उदाहरण को प्रस्तुत करती है एक और ऐसे हि यूआ कर की घाटी है जिसको हम लटकती घाटी कहते हैं मुख्य हिमनद जहां से प्रवाहित हो रहा है यदि कोई सहायक हिमनद उस मुख्य हिमनद में आकर के कुछ उचाई से मिलता है मुख्य हिमनद नीचे है और उसे थोड़े से उपर से सहायक हिमनद आ करके जब उसमें मिलता है तो ये हिमन की राशी द्विगुनित हो करके आगे की और बढ़ती है किन्तु जब हिम पिघल जाता है और हिम के पिघलने से ऐसा दिखता है कि एक घाटी नीचे में है हिमकी और दूसरी घाटी उपर में लटक रही है तो इस लटकी हुई घाटी को लटकती घाटी या हेंगिंग वैली कहते हैं इस hanging valley में चूंकी खड़ा-ढाल होता है, हिम जब गिरता है तो वहां से खड़ा-ढाल विक्सित करता है और इसलिए जब इस ख्षेतर में हिम पिघलता है तो उपर से छोटे-छोटे से जरने या जलप्रपातों का विकास इस ख्षेतर में हो जाता है तो ये लटकती घाटी जो है ये प्रायह हिम के ख्षेतर में उचे से नीचे की और आती है इसके बाद अगली जो आकरिती है इसे हम भेड शैल या भेड पीठ शैल रोश मुटानो के नाम से जानते हैं ये भेड पीठ शैल हम इसको भेड क्यों कहते हैं बच्चो आपको पता होगा कि जो थंडे ख्षेतर है वहां के पशुओं में भेड शीप जो होती है ये प्रमुख पशु है जहां पर भी हम निवास करते हैं उसक्षेतर में प्रकृती में जो भी चीजें पाई जाती उससे हम किसी चीज की तुलना करते हैं ठंडे प्रदेशों में भेड जो है ये शीब जो है ये प्रमुख जानवर है और जब ये भेड किसी जगह पर बैठती है तो आप देखेंगे कि इसका पीठ का हिस्सा थोड़ा जुका रहता है और फिर चेहरा उचा रहता और इस प्रकार से वो बैठी रहती है तो इसी प्रकार से जब कोई चटान हिम नद के मार्ग में आती है वो अवरोधी चटान हो गई मान लिजे इधर से हिम प्रवाइत हो रहा है और भेड का जो बैठना है हिम के मार्ग में दिखाई दे रहे हैं चटाने जो है अवरोधी चटाने उस ख्षेत्र में है और वो थोड़ी उची है तो हिमनत क्या करता है इस उची चटान के उपर चड़ जाता है वो उसके पर चटान की दिवार आती है वहां से हिमनत तेजी से नीचे की और गिरता है जब हिमनत उपर की और चड़ता है तो वहां पर अपघर्शन की प्रक्रिया करता है लेकिन जब वो नीचे की और उतरता है जैसे आप चितर में देख रहे हैं यहां से चड़ते वे अपघर्श लेकिन नीचे में वह तेजी से उतर रहा है तो चटानों को उखाडते हुए नीचे की और आ रहा है यहां पर वह उत्पाटन की प्रक्रिया करता है और इस प्रकार से हिमनद क्रमशह आगे की और बढ़ता है तो यह जो आकरिती है पीछे से धीरे धीरे उपर उठी है और उस वास्तों में ये जो रोशमुटाने शब्द जो आया है ये इंग्लेंड के एडिन्बरा क्षेत्र में जो कौसल रॉक है ये इसी प्रकार की रॉक है और उसके कारण इसे उस रॉक से संबंधित भेड़ पिट शेल के नाम से संबोधित किया गया है अगली जो आकरिती है इसे हम हिमसोपान कहते हैं हिमसोपान क्या है सामान्य रुप से हिमसोपान जो हता हिमनद जब किसी क्षेत्र से प्रवाहित होती है तो कभी-कभी वह इतना अधिक अपरदन करती है कि उस खेत्र में बड़ी-बड़ी सीडियों के जैसी आकरिती निर्मित हो जाती है और हिमनद उसमें से हो करके प्रवाहित होता है चुकि यह बहुत बड़ी-बड़ी सीडियों होती है यह सीडियों जैसे दूर से देखेंगे तो जैसे हम लोग पुस्तके पढ़ते हैं या कुछ बच्चों की कहानियों में बड़े राक्षस की बात करते हैं और हम राक्ष जैसे दूर से परवतों पर तो यह दैत्याकार सोपान यह बनते हैं तो इसके पीछे कुछ कारण होते हैं जैसे उस खेत्र की चटान में बड़ी-बड़ी संधियां हैं तो इन संधियों में हिम का जल घुस जाते हैं कालांतर में जब हिम पिघलता है तो यह जल रासायनी क्रिया करके इस खेत्र को तोड़ता है और उसके कारण धीरे-धीरे यहां पर सीढ़ी नुमा आकरिती विक्सित हो जाती हैं कभी ऐसा होता है कि जैसा एक तरफा भ्रंश की प्रक्रिया हुई बच्चों हमने इसके पह पाएं तो पीछे दाएं-बाएं किसी भी दिशा में सरकती है यदि ये चत्ताने एक ही दिशा की और सरक रहिए क्रम्श नीचे आ रही या क्रम्श उपर जा रही है तो इससे भी वहां पर सोपान की आकरिती विक्सित हो सकती है और जब हिम उक्षेत्र में प्रवाहित होता है तो यह इस हिम सोपान से होकर के क्रमशह आता है या फिर उसक्षेत्र में भुगरविक उथल पुथल हो और उस उथल पुथल के माध्यम से भी हिम प्रवाहित होता है और सोपान की आकृति को विक्सित करता तो ये तीन कारण हो सकते हैं, संभवतया हिम सोपान के निर्मिती करण के लिए और इसको हिमनद ही बनाता है, जब हिम इस सोपान से उपर से क्रमशह नीचे के और प्रवाइत होता है, तो उपर से जब वह नीचे आता है, तो नीचे में वो क्या कर रहा है, उखाडने की प्र प्रकृशन करता है लेकिन जब वो नीचे की ओर गिरता है खड़े धाल में तो वो उखाडने की प्रक्रिया करता है और इस प्रकार से जो निचला हिस्सा है यहांपर उस सीढ़ी के निचले हिस्से में वहां पर गड्धे journalists बन जाती जैसे की सर्क के पास बनती है और इस गड प्रत्येक सोपान में हिम गिरेगा और वहाँ पर गढ़ा नुमा आकरिती बना करके आगे की और बढ़ता चला जाता है। जील देखने में बड़ी सुंदर होती है क्योंकि करमबद धरूप से जैसे एक माला में मोती पीरोया है वैसे ही प्रत्येक करम में थोड़े-थोड़े दूर पे हिम की परिणती में जल यहाँ पर विक्सित हो जाता हिम पिघलने के बाद तो ये जीलों की एक मालाकार आकरित देखने को मिलती है तो ये जील जो है सोपान से विक्सित होती है एक और आकरिती है श्रिंग पुच इसको कहते हैं श्रिंग पुच भी भेड के सिंग और भेड की पूच से इस आकरिती का नाम श्रिंग पुच पड़ा है जब हिम सामान्य रुप से प्रवाहित होता है थोड़ी सी उचाई यदि बीच में एक ऐसी चटान आती जो थोड़ी सी उची और उसके दोनों तरफ ढाल है तो एक तरफ से हिम उपर चड़ जाता है और फिर वह दूसरी तरफ धीरे धीरे ही प्रवाहित हो रहा है क्योंकि य एक तरफ से चड़के दूसरी तरफ धी में धी में प्रवाहित होता है तो ये दूसरी तरफ ये अपने जिधर से चड़ता है उधर से तो अपगरशन करता है लेकिन जब आगे धीरे धीरे प्रवाहित होता है तो उस क्षेत्र में वो अपगरशित पदार्थों को क्रम्श जमा करता है जिससे दलदल युक्त जो खेत्र है वो काफी दूर तक चला जाता है तो ऐसा लगता है कि कोई भेड आराम से बैठी हुई सोई हुई है उसकी सिंग और उसकी पूँच हमें दूर तक दिखाई देती है तो इस प्रकार की जो आकरिती होती जिसमें जो खड़ी ज जो है ये तूटिती नहीं है और दूर तक फिर साफ्ट रॉग भी होती है तो ये आगे तक बढ़ जाती है तो इस बैसाल के कारण ये भाग उपर उठा रहता है जिसको श्रिंग कहते हैं और जब दूर तक ये जाती है तो इसको पूँच या टेल कार गें टेल या श्रिं इमनद अपने सागर के तटों के पास बनाता है और ये आकरिती कहलाती है फियोड्स फियोड्स तट आपने बच्चों यदि विश्व का मानचित्र देखा है तो जो कुछ तट ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा कटे फटे एकदम ऐसे कटे फटे कटे फटे दिखते हैं तो ये बहुत ज़्यादा कटे फटे हैं ये कटे फटे अत्यदि कटे फटे दिखने वाले ये तट फियोड्स कहलाते हैं वास्तों में इतने अधिक कटे फटे नहीं होते हैं सामाने रुप से जब जल के तल से जो इस्थली भाग है वो थोड़ा उंचा होता है और हिम से समुद्र की और जाते हैं तो ये तेजी से नीचे की और गिरते हैं तेजी से नीचे की और गिरने के बाद कुछ आगे की और जाने के बाद फिर से समुद्र में उपर उठा क्षेत्र होता है ये कभी प्राकृतिक रूप से उपर उठा क्षेत्र है या कभी-कभी ऐसा होता कि हिम के जमाव उस जो अपने साथ लाएवे पदार्थ है इन पदार्थों को हिम उस तट में थोड़ा सा आगे जमा कर देता है तो बीच में जो जमें बीच बीच में जमें पदार्थ के कारण कहीं पर उपर उठे भाग या तटो में जो हिम के तेजी से गिरने के कारण बी बीच बीच में कहीं कहीं पर स्थलखंड और सागर ये दिखाई देते हैं। तो इस प्रकार की जो आकरिती होती है, ऐसे लगता है कि ये कट बहुत चट गए हैं। तो इस प्रकार की जो आकरिती होती है, इन आकरितियों को हम फियोट्स के नाम से जानते हैं। फियोड तट सामान्य रूप से न्यूजिलेंड, चिली, अलास्का, नार्वे, स्वीडन, ग्रीनलेंड, लेबरेडोर ये सभी इसके खेतर है और कई बार ऐसा होता है कि जो फियोड तट और उसके आसपास के जो उचे इस्थली भाग है उसके बीच में कई बार पानी जम जाता है और ये समुदर से अलग होता है तो यहाँ पर छोटी-छोटी समुदर के किनारे में जील विक्सित हो जाती है इन जीलों को पीड मॉंट जील या पीड मॉंट लेक के नाम से जानते हैं तो ये जो प्रमुख आकरितियां थी ये हिमनद ने अपरदन के माध्यम से विक्सित की है हिमनद भी परिवहन का कार्य कर रहा है लेकिन परिवहन में वहा किसी प्रकार की आकरिती को नहीं बनाता है अपरधन में हिमनद सामान ने रुप से बजरी, रेत, सिल्ट और छोटे से बड़े जो पत्थर होते हैं उसको चिकने करता है जिसको हम गुलाश कहते हैं इन पदार्थों को हिमनद जहां पर तोड़ फोड़ करता है तो इन पदार्थों को अपने साथ ले करके चलता है और जब हिम्रेखा के पास में हिम्रेखा हम किसे कहते हैं वह क्षेत्र जहां से हिमनद पानी के रूप में पिघलने लगे यानि जो हिम के जमाव की स्थिति सम आप तो होती है और वहां से पानी बन करके नदी के रूप में हिमनद प्रवाहित होने लगता है।